और अब पेश है नाटक रेडियो की एक खास प्रस्तुति। Saadat Hasan Manto द्वारा लिखे गए रेडियो प्लेस का ये दूसरा play, Aao Taash Khelein. Aao Taash Khelein में Kishore का पार्ट अदा कर रहे हैं Harish Agastya, Lajwanti का पार्ट अदा कर रही हैं Sumrah Jan और Narayan का पार्ट अदा कर रहे हैं Abhay Pranajape. प्रस्तुतकर्ता naatak. Aao Taash Khelein.
आओ ताश खेलें।
हाँ? क्या कहा?
क्या बहरे हो गए हो? कल भी पहर भर चिल्लाती रही और तुमने खाक ना सुना। ये सिगरेटों की खुश्की नहीं है तो और क्या है? कानों में बादाम रोगन क्यों नहीं डलवाते?
नुस्खे बाद में तजवीज करना। पहले ये बताओ तुम कह क्या रही थी?
कह रही थी, आओ ताश खेलें।
ताश खेले? ये भी कोई वक्त है ताश खेलने का। तुम तो बेवक्त की शहनाई हो।
अच्छा, ये आज मालूम हुआ कि ताश खेलने का भी एक खास वक्त और खास लगन होती है।
मेरा मतलब ये था कि जिस तरह सैर करने का वक्त सुबह या शाम होता है, उसी तरह ताश खेलने का भी एक खास वक्त होता है। हर चीज का एक ना एक वक्त होता है। गाना वही अच्छा जो वक्त पर गाया जाए। चाय सुबह और चार बजे ही अच्छी लगती है। सिगरेट भूख में, आंधी में और अंधेरे में अच्छा नहीं लगता। बस खा के, नहा के, सो के और मुंह धो के ही अच्छा लगता है।
और मैं जनाब से ये तो पूछूं कि आपके खुश खुश दिखाई देने का कौन सा वक्त मुकर्रर है? मैंने तो जब देखा तुम्हें जला भुना ही देखा। घर में एक दो अच्छे बोल मुंह से निकालना भी तुम्हें दो भर मालूम होता है। कोई मुँह एक्ट्रेस बैठी हो तो चटाख पटाख बातें शुरू कर दो। भला मुझ निगोड़ी से तुम्हें वास्ता ही क्या है? ताश खेलने को कहा तो चाय पीने और मुंह सिगरेट पीने का वक्त बताने शुरू कर दिए। भला ताश खेलने से इनका क्या वास्ता? खेल जब खेलो खेल खेल है, और जब खेला जाए वही उसका वक्त।
बस मेरे मुंह से बात निकली नहीं कि पकड़ी गई। अच्छा आओ ताश खेलें।
गोया मेरे बाप दादा पर बड़ा एहसान हो रहा है। अगर नहीं खेलना तो ना खेलो, कोई जबरदस्ती थोड़ी है। जरा आईने में अपनी शक्ल देखो, हुक्म के गुलाम बने हुए हो। क्या यही मुंह लेकर क्लब में ताश खेला करते हो?
तुम अब इस किस्से को छोड़ो ना, आओ ताश खेलें।
तुम्हारे साथ कोई बाजी लगाकर खेले तो तुम्हें मजा भी आए। मैं तुम्हारे साथ खेलूंगी तो ना कोई दाव होगा ना शर्त। भला ऐसे सूखे खेल में तुम्हें क्या दिलचस्पी? गिरा से दस बीस रुपए निकलने का डर हो तो तुम भी खेलो।
मैं अब कह जो रहा हूं कि लाओ ताश खेलता हूं। अब क्या स्टैंप लिख दूं? पर मैं पूछता हूं कि तुम बैठे बैठे आज यह ताश खेलने की क्या सूझी? ताश के पत्ते तो ठीक से तुम पकड़ ही नहीं सकती, खेलोगी क्या खाक?
तो माँ के पेट से तो ये सब खेल सीख कर नहीं आए ना। दो दिन खेलूंगी सब समझ में आ जाएगा। और फिर ताश खेलने में कौन सा पहाड़ याद करने पड़ते हैं? जिसका पत्ता बड़ा हुआ जीत गया।
उफ, लाओ ताश कहाँ है?
ये लो।
जरा सलीके से मिलाओ। ये क्या कर रही हो? प्लेट में अंडे फेंटे जा रहे हैं या छाछ में दाल फटक रही हो?
मुझे ना पढ़ाओ, मैं तुम्हारी सब चालबाजियाँ समझती हूँ। ये लो, अब बांटो। मैं ऐसी की ऐसी ताश तुम्हारे हाथ में दे देती और तुम सब अच्छे पत्ते आप ले जाते। लो, अब जल्दी से बांट दो। कोई गड़बड़ की तो याद रखना लड़ाई हो जाएगी।
दो ढेरिया बना देता हूँ, जो अच्छी लगे ले उठा लो।
उठा ली।
तो अब पत्ता गिरो।
तुम गिरो, हम क्यों गिरे?
गिरे हुए को क्या गिराती हो Lajwanti?
अब लगे।
लो बाबा, उफ करने की भी तो इजाज़त नहीं। ये रहा हुक्म का दहला।
ठहरो ठहरो, इसको कौन जीतेगा? हाँ हाँ हुक्म का गुलाम। <laughs> जीत लिया जीत लिया। चलो, अब दूसरा फेंको।
अब तुम्हारी बारी है।
वाह, एक तो हम पत्ता जीते और फिर हम ही पत्ता गिरे, ये कहाँ का दस्तूर है?
Lajwanti, तुम पत्ता गिरो। परमात्मा के लिए मेरा मगज न चाटो। अब तुम्हारी बारी है। जो जीतता है वही खेला करता है।
तो लो, हम बिल्कुल छोटा पत्ता खेलेंगे, यही सही। हमें क्या ज़रूरत है अच्छा पत्ता खेलने की? ये लो, हमने पान की तिग्गी खेली।
और हमने चौके से उठा ली।
कभी मुझे उठा के देखो जब जानूं, चौके में तुम जैसे गंदे आदमियों को कभी घुसने ना दूँ।
अब तुम बीच में ये चौके और रसोई का झगड़ा क्यों ले बैठी हो? हम ताश खेल रहे हैं। बावर्ची खाने में बैठे चूल्हे नहीं सुलगा रहे।
बावर्ची खाने में कभी चूल्हा सुलगाना पड़ जाए तो नानी याद आ जाए तुम्हें। बावर्ची खाने में बैठे चूल्हा नहीं सुलगा रहे। क्या भोले मुँह के साथ तुमने ये कह दिया? कोई समझे ये चूल्हा सुलगाना मामूली काम है? मेरी आँखें खराब हो गईं, हर रोज के धुएँ से सुझाई कम देने लगा और अब ये चूल्हा सुलगाने का काम बड़ा आसान है, बड़ा मामूली है।
मालूम होता है कि आज तुम इस ताश से चूल्हे सुलगवाना चाहती हो। मैं सच कहता हूँ, मैं ये सब पत्तों को उठाकर चूल्हे में झोंक दूँगा। तुम्हें ताश खेलना ही है तो सीधे मन से खेलो, बीच में यह लेक्चर ना शुरू करो।
अब नाराज़ हो गए। चलो चलो हाँ हाँ मैं भूली, मेरी बारी है। ये लो पान की बेगम।
पान के शाह ने काट ली।
ना रहे इस दुनिया के तख्ते पर इन सारे पत्तों में एक ही बेगम आई थी, ये मुआ शाह काट कर ले गया। यही बात मुझे इस ताश में बुरी लगती है। भला बेगम और काट ली जाए, गोया उसकी कोई बड़ाई ही नहीं है।
दस पत्तों दुग्गी से लेकर गुलाम तक तुम्हारी इस बेगम की तलवार चलती है। जिस पत्ते का सर चाहे भुट्टे के मानिंद उड़ा दे। अब और कितने इख्तियार चाहती हो?
नहीं, मैं इतनी इजाज़त दे सकती हूँ कि बेगम शाह से उठाई जा सकती है। इन दोनों का कुछ जोड़ हुआ, बादशाह बेगम को ठंडे दिल से ले जाए, पर और कोई आँख उठाकर नहीं देख सकता। लेकिन इस मुँह इक्के को तुमने यूँ ही क्यों बड़ा बना दिया? तुम ही बताओ, एक से दो बड़ा होता है या नहीं?
हाँ होता है।
परमात्मा तुम्हारा भला करे। अब ये सोचो कि इक्के को दुग्गी क्यों नहीं काट सकती?
ये खेल के उसूल के खिलाफ है। इक्के को दुग्गी से काटने का कायदा नहीं है।
कायदा नहीं है, दस्तूर नहीं है, ये क्या हुआ? वाह जी वाह, लोग पुराने कायदे और पुराने कानून तोड़ने के लिए अपनी प्यारी जानें दे रहे हैं। महात्मा गांधी और पंडित जवाहरलाल जी ने कैदें काटी कि नए कायदे और नए कानून बने और तुम वही लकीर के फकीर बने रहे। जरा कभी अकल से भी काम लिया करो। शहजादी को शाह ले गया इसलिए कि वो उसी की थी, पर ये मुआ इक्का जिसका ना सर ना पैर, ये क्यों सबका पेंच बना हुआ है? इसे क्यों बड़ा बना दिया गया है? हटाओ इसको। अगर बावन पत्तों में से एक ये कम हो जाएगा तो क्या फ़र्क पड़ जाएगा? कायदे बनाए हुए हैं, दस्तूर ये हैं, नौ जैसे खेल पर। और हाँ, मैं तुमसे ये तो पूछूँ कि तुम्हारे कायदे बनाने वालों ने ताश में स्त्रियाँ कितनी रखी हैं?
स्त्रियाँ कितनी रखी है? किसने?
मैं ये पूछती हूँ कि ताश में कितने पत्ते स्त्रियाँ हैं, यानी औरतें कितनी हैं?
स्त्रियाँ? औरतें? तुम्हें हर वक्त इन बातों का ही खटका रहता है। सारा दिन तुम्हारे पास रहता हूँ, फिर भी तुम्हारा शक दूर नहीं होता। मैं तुम्हारे सिवा किसी और स्त्री की तरफ़ आँख उठाकर भी नहीं देखता।
<laughs> चोर की दाढ़ी में तिनका। अजी जनाब, मैं ये पूछ रही हूँ कि इस ताश में कितने पत्ते ऐसे हैं जो मुअन्नस हैं?
ओह, तुम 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 ये पूछ रही थी कि ताश में कितने पत्ते ऐसे हैं जो मुअन्नस है। <laughs> और मैं ये समझ रहा था कि ये ये पूछ रही हो। ओह, लो अभी बताए देता हूँ। ताश में इतनी औरतें नहीं, इतने पत्ते औरतें हैं दुग्गी तिगी और और बेगम और
अब बस करो, फकत तीन, बावन पत्तों में सिर्फ़ तीन, तुम लोग उनचास और हम सिर्फ़ तीन। ये भी अजीब इंसाफ है। सच तो यह है कि इस ताश का बनाने वाला कोई मर्दों का तरफदार बड़ा बेइंसाफ आदमी था।
अरे, तुम तो तीन कबूल रही हो। अगर पत्तों में एक फकत बेगम ही होती तो बाकी बारह का मुकाबला करने को काफ़ी से ज़्यादा थी।
और उस बारह मुर्दारों की फौज का सिपह सालार तुम्हें बनाया जाता। क्या अच्छे लगते, एक औरत का मुकाबला करते। कोई पूछता ये फौज किस दुश्मन पर धावा बोल रही है, तो जवाब देते एक निहत्थी औरत पर। मर्दानगी इसी का नाम है।
बात में से बात निकालती हो, दिल से नींव डालती हो और फिर ईंट पर ईंट और रद्दे पर रद्दा चढ़ाती हो और जिस बात को पकड़ लेती हो उसका पीछा नहीं छोड़ती हो। जाने काहे का दिमाग पाया है।
साफ़ साफ़ क्यों नहीं कहते किसका दिमाग पाया है? तो वो बात बात पर चिल्लाने की आदत तुम्हारी ही है। नौज जो कोई तुमसे उलझे। मेरी बातें तो तौर तरीके की होती हैं।
यानी तुम बात करती हो तो यूँ मालूम होता है मुँह से फूल चढ़ रहे हैं। क्यों? पर आतिशबाजी के फूल जो कलेजे को जलाकर खाक सियाह कर देते हैं।
तुम्हारी तरह नहीं कि बात करते जाते हो और सुइयाँ कलेजे में चुभोते जाते हो। एक एक तुम्हारी बात, एक एक तीर और वो भी जहर में बुझा हुआ। इसलिए तो मैं भूले से तुमसे बात नहीं करती।
मैंने भला क्या कहा था? यही ना कि आओ ताश खेलें, बस इतनी सी बात थी जिसे अफसाना कर दिया।
मैंने तो अफसाना नहीं किया। तुम ही रामायण लेकर बैठ गई हो जो खत्म ही नहीं होती। ताश खेलने बैठ गया तो शुरू हो गई। बेगम को शाह क्यों काटे, इक्के को दुग्गी क्यों न उठाए, ताश बनाने वाला।
बेशक गधा था, पाजी था, ले अब सुना और मुझे छेड़ो।
Lajwanti.
इस मुए ताश बनाने वाले पर सात झाड़ू और हुक्के का पानी। और सुनो,
अच्छा भाई, तौबा हुई, तौबा, मेरी तौबा। आओ, अब ताश खेलो।
जाओ, अब नहीं खेलती। खेले मेरी जूती, खेले मेरी पैजार, सुना कि नहीं? तुम जाओ, उन मोई उल्फतियों से ताश खेलो, तुमको उन्हीं से खेलने में मज़ा आता है।
अरे अरे अरे, इतना गुस्सा। बात का बतंगड़ इसी को कहते हैं। लो, अब गुस्सा जाने दो। अब जो मैं कुछ कहूँ तो जो चोर की सजा वही मेरी।
बात का बतंगड़ कह दिया और कुछ कहा ही नहीं। वो तुम ही हो जो फुसरी का भिगंदर करते हो। आग लगे इस खेल को, झाड़ू फेरे इस खेल पर। मैं दरगुजरी ऐसा खेल खेलने से। मुआ खेलना हुआ, जान का वबाल हुआ, इतनी लड़ाई लड़ने निगोड़े इस अदना से खेल के वास्ते। चूल्हे में जाए खेल और भाड़ में जाए खेलने वाला।
अब चूल्हे भाड़ में मुझे झोंक चुकी। दिल ठंडा हो गया ना। लो आओ, अब ताश खेलो।
ताश खेले मेरी बला, तुम जाओ उन अपनी होतियों सोतियों के साथ ताश खेलो। वो मोई लाल मुँह वाली बंदरियाँ, निगोड़ी पिछल पैरियाँ, वही तुम्हारी सब कुछ हैं। मैं तुम्हारी कौन? न तीन में, न तेरह में, न सुतली की गिरा में।
तुम हो मेरी पत्नी, मेरे सहरे जलवे की ब्याही, घर की मलिका, मेरे मन मंदिर की देवी, मेरी सब कुछ। तुम पर से हज़ार पिछल पेरिया कुर्बान। आओ मेरी लाज, गुस्से को थूक दो मेरी जान। आओ ताश खेलें। लो, अब मुस्कुरा दो। तुम्हें मेरी जान की कसम, मुझे ही हाय हाय करके पीटो जो न मुस्कुराओ।
अच्छा ठहरो, खेलती हूँ, पर एक शर्त है।
<laughs> वह क्या? खैर, जो शर्त भी हो मुझे मंजूर है।
आहा! आज तो भाभी जान ताश खेल रही है। अब पर मालूम होता है अब तक बाजी नहीं लगी। चलो, ये भी अच्छा हुआ। नमस्कार भाभी जान। आज जरा मुझे देर हो गई। एक दोस्त के यहाँ बैठ गया। उसने मुझे ताश का एक खेल दिखाया और मेरे होश गुम कर दिए। मैं जो पत्ता खींचूं, वो झट से बता दे। हम बड़ी देर तक मैं उसकी मिन्नतें करता रहा। आखिरकार उसने वो खेल मुझे सिखा दिया।
सीख आए हो ना?
हाँ हाँ सीखा आया हूँ। तुम्हें अभी दिखाता हूँ। पूरे बावन पत्ते हैं ना?
पूरे हैं। तुम अभी भाभी को खेल दिखाओ, मैं अभी आया।
अरे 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 कहाँ चले?
मैं कपड़े तब्दील करके अभी आता हूँ। तुम इन्हें खेल दिखाओ।
अच्छा भाई, तुम्हारी मर्ज़ी। भाभी, Kishore बड़ा घबराया घबराया दिखाई देता है।
मुझे क्या मालूम, आप जानते होंगे, किसी एक्ट्रेस वैक्ट्रेस के यहाँ जाने की ठानी होगी। उनके राज तो सिर्फ़ आप ही को मालूम होते हैं।
हाँ ना ना, मुझसे कसम ले लीजिए जो मुझे मालूम हो कि आज इसके मन में क्या है। मैं आज इधर आया भी तो सिर्फ़ इसलिए कि जो ये नया खेल सीखा है आपको दिखाता जाऊँ। बड़ा दिलचस्प खेल है, दिखाऊँ आपको?
दिखाइए, पर आप क्या सच कहते हैं कि आज उनकी किसी के साथ अपॉइंटमेंट नहीं है?
जौन सा पत्ता आप इसमें से, हाँ क्या कहा आपने?
कुछ नहीं। हाँ हाँ जौन सा पत्ता?
आप इनमें से खींचेंगी, मैं आपको बगैर देखे बता दूँगा। समझिए आप, बगैर देखे, यानी मैं बिल्कुल नहीं देखूँगा और आपको खींचा हुआ पत्ता बता दूँगा बगैर देखे।
बगैर देखे? हम्म पर आप ये नहीं बता सकते कि वो दूसरे कमरे में क्या करने गए हैं।
बगैर देखे क्या कहा आपने?
कुछ भी नहीं। हाँ तो बगैर देखे आप मेरा खींचा हुआ पत्ता बता देंगे। भला वो कैसे?
ऐसे ऐसे कि मैं ताश के ये सारे पत्ते आपके सामने यूँ फैलाता जाऊँगा। आप इनमें से कोई सा पत्ता, यानी जौन सा आप चाहें खींच ले, पर मुझे ना बताएँ कि वो कौन सा पत्ता है। इसके बाद मैं आपको बता दूँगा कि आपका पत्ता क्या था। क्या कैसा है ये खेल?
फैलाइए पत्ते।
ये रहे। हाँ हाँ, कोई सा कोई सा पत्ता खींच ले। अब तो खींच लिया आपने?
पान का सत्ता खींचा है।
हाँ, अरे आपने पान का सत्ता ही खींचा होगा, पर मुझे क्यों बता दिया? आप पत्ता खींचे पर मुझे ना बताएँ। यह बताना तो असली चीज है। यानी देखिए ना कि मुझे बगैर देखे आपका खींचा हुआ पत्ता बताना है। अब जो पत्ता खींचे मुझे ना बताएँ, बल्कि अपने दिल में रखे और देखे कि मैं ठीक बताता हूं या गलत। लीजिए, एक और पत्ता खींचिए। खींच लिया?
जी हाँ खींच लिया।
हाँ, अब मैं ये सारे पत्ते आपको दे देता हूं। आप जहां चाहे जहां चाहे अपना पत्ता रख दे।
लाइए, रख दिया।
हाँ, लाइए। आपने पत्ता रख भी दिया और मिला भी दिया, बहुत अच्छा किया। लीजिए, अब मैं आपको आपका पत्ता बताता हूं, पर आपको तो याद है ना?
याद है, ईंट की तिग्गी थी।
ए लो, आपने फिर मुझे अपना पत्ता बता दिया। अरे भाभी जान, आप दिल में याद रखिए, मुझसे कहिए नहीं। अब मैं आपको कैसे समझाऊं? देखिए, जो पत्ता आप खींचे उसे इस तौर पर देखें कि मैं देखने ना पाऊं, और फिर उस पत्ते को दिल में याद रखें और मुझे हरगिज हरगिज ना बताएं, मेरे पूछने पर भी ना बताएं। समझिए आप?
अब मैं बिल्कुल समझ गई। लाइए, पत्ता खींचूं।
मैंने जो कुछ कहा उसका ख्याल रहेगा ना आपको?
हाँ हाँ क्यों नहीं? पर आप जल्दी कीजिए, मुझे दूसरे कमरे में जाकर पता लेना है वो क्या कर रहे हैं।
दूसरे कमरे में? हाँ हाँ, बड़े शौक से, बड़े शौक से आप दूसरे कमरे में जाकर अपना पत्ता मिला सकती है। हाँ, मैं फिर भी आपको बता दूंगा, खेल है, मजाक नहीं है।
आप पत्ता खिंचवाइए।
ये लीजिए।
खींच लिया।
ये लीजिए ताश, अपना पत्ता इसमें मिला दीजिए।
मिला दिया।
हाँ, अब मुझे वापस दीजिए। देखिए, अब मैंने सब पत्ते फेंट दिए हैं। देखा आपने?
हम्म।
सब के सब मिला दिए हैं। अब मुझे नहीं मालूम कि आपका पत्ता कहाँ है। खैर, इस बात को छोड़िए, आपको अपना पत्ता खूब याद है ना? कहीं भूल तो नहीं गई?
भूल कैसे सकती हूँ? पान का सत्ता था।
पान का सत्ता ही होगा, पर किस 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 अहमक ने आपसे कहा कि आप बता दे? मैं मैं अब मैं क्या कहूँ? अरे भाई, तौबा तौबा। अच्छा ठहरिए, एक बार फिर कीजिए। दरअसल मैं ये चाहता हूँ कि आप ये खेल ज़रूर देखें, यकीन मानिए बहुत दिलचस्प है।
ठहरिए, मैं जरा देखूँ तो वो दूसरे कमरे में इतनी देर से क्या कर रहे हैं? मैं अभी आई।
अरे और ये खेल, ये खेल, भाभी जान, भाभी जान सुनिए तो, ये खेल जो मैं अभी अभी सीख के आया हूँ, चली गई। हाँ, अरे Kishore, Kishore जरा इधर तो आओ, यहाँ बैठो, अरे खेल देखो।
कैसा खेल?
अरे भाई ताश का और किसका, देखोगे तो होश गुम हो जाएँगे। ये लो, मैं पत्ता फैलाता हूँ, तुम इनमें से कोई सा पत्ता खींच लो और उसे देखकर ताश में मिला दो, पर मुझे ना बताना कि तुम्हारा पत्ता कौन सा था, समझे? मैं बिना देखे तुम्हारा पत्ता बता दूँगा, यानी देखे बगैर। क्यों, कैसा है ये खेल?
अच्छा है, लेकिन फिर कभी दिखाना।
अरे
इस वक्त कोई और खेल देखने का जी चाहता है।
लेकिन Kishore, तुम सुन तो लो, शायद तुम समझे नहीं। मैं ये सब पत्ते तुम्हारे सामने फैलाता जाऊँगा और तुमसे कहूँगा कि इनमें से कोई सा पत्ता खींच लो।
अपनी यह बकवास बंद करो।
अब
चलो चलो उठो। अरे तुम सुनते हो कि नहीं?
अरे
पेशतर इसके कि वह आ निकले, हमें यहाँ से चल देना चाहिए।
पर
खेल शुरू होने में सिर्फ़ दस मिनट बाकी है।
हाँ, मैं बस एक मिनट में अपना खेल खत्म कर दूँगा। Kishore, तुम जरा यहाँ बैठो ना, देखो ये रहे पत्ते। मैं अभी अभी ये खेल सीख कर आ रहा हूँ और मुझे यकीन है कि तुम इसे पसंद करोगे। मैं तुम्हारा पत्ता बिना देखे बता दूँगा, बगैर देख, बगैर देखे। मैं तुम्हारा पत्ता बिन देखे बता दूँगा, बगैर देखे।
बंद करते हो कि नहीं कि इस बकवास को?
Kishore, सिर्फ़ एक मिनट लगेगा और तुम ये तो लो, यकीन मानो बहुत दिलचस्प है। मैं बिना देखे तुम्हें तुम्हारा पत्ता बता दूँगा। Kishore सुनो, सुनो तो सुनो।